इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास सैमसंग का कोई सा भी फोन है और स्पीकर में से बिल्कुल फटी हुई आवाज आ रही है, साउंड की आवाज बिल्कुल क्रैकलिंग आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सही करें, यहां पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से जरूर देखते रहिए। सबसे मेन रीजन यहां पर होते क्या है इसके, एक तो धूल मिट्टी चली जाती है फोन में, या फिर पानी चले जाता है, या तो सॉफ्टवेयर या फिर हार्डवेयर का रीजन होता है। तो जो भी रीजन है यहां पर मैं आपको सब सही करके बताऊंगा। तो सबसे पहले आप यहां पर क्या करें, एक टूथ ब्रश ले लें और स्पीकर को अच्छे से साफ करें। यहां पर देख लें धूल मिट्टी तो नहीं है। अगर आपको धूल मिट्टी नजर आ रही है तो अच्छे से यहां पर साफ कर ले और मुंह से भी एक बार फूंक मार ले, ठीक है। इसे अच्छे से फूंक मार ले ब्रश से साफ करने के बाद। अब यहां पर दूसरा स्टेप, आपको अपने फोन के यूट्यूब में जाना है और सर्च देखिए क्या करना है, one sixty five hertz sound, ये आपको सर्च कर लेना है। इसके बाद आपको ये वीडियो मिलेगी। तो ये वीडियो पांच मिनट की है, आपको इसे चालू रखना है, फोन का वॉल्यूम फुल कर देना है, ठीक है। तो आप इसे सुन नहीं पाएंगे, अगर कान के पास लाएंगे तो एक वाइब्रेशन जैसी आवाज स्पीकर से आएगी। इससे होता क्या है कि जो भी पानी जमा हो जाता है, पानी चला जाता है यहाँ स्पीकर में, वो स्पीकर से निकल जाता है, क्लीन हो जाता है स्पीकर और आवाज सही हो जाती है, ठीक है। देखिए अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, तो हो सकता है ये एक सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इशू हो। तो इसे सही करने के लिए सेटिंग्स पे जाना है फोन की और यहां पर आपको सर्च के ऑप्शन पे आना है। यहां पर आप सर्च करें रीसेट सेटिंग्स। डरिए मत, कोई भी फोन का मोबाइल डेटा, मोबाइल का वीडियो, फोटो कुछ भी डिलीट नहीं कराऊंगा। यहां पर आपको दिखाई देगा रीसेट सेटिंग्स, इसे ओपन कर लें। यहां पर आपको रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, इस पे क्लिक करना है। तो यहां से आपको रीसेट सेटिंग्स करना है। देखिए यहां पर लिखा भी हुआ है कि आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, बेफिक्र रहें। अब बस यहां पर होगा क्या, जो भी गलत सेटिंग्स होंगी वो डिफॉल्ट में आ जाएगी। कभी कभी ये सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू भी हो जाता है और इससे वो डिफॉल्ट में आ जाता है और सही भी हो जाता है, तो इससे आपका साउंड भी सही हो जाएगा, ठीक है। अब ये सब आपने कर लिया और प्रॉब्लम अभी भी आ रही तो हो सकता है ये हार्डवेयर इशू है। तो देखिए यहां पर हार्डवेयर इशू है तो हो सकता है आपका स्पीकर खराब हो। अगर आपका फोन वारंटी में है तो आप सर्विस सेंटर में जाएं, फ्री में आपको वो रिपेयर करके दे देंगे, न्यू स्पीकर यहां पर डाल देंगे, ठीक है। बट अगर आपका फोन वारंटी में नहीं है तो तीन सौ से चार सौ रुपए आपको लोकल मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप में देना होगा, वो आपको नया स्पीकर डाल के देंगे। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।